Good morning, childrens. I am Nisha Michael, your Hindi teacher. Today, we will do the exercises of lesson number 11, विलोम शब्द। पाठ ग्यारह, विलोम शब्द। बच्चों, पाठ ग्यारह के पार्ट वन की वीडियो में हमने विलोम शब्द को पढ़ा था कि विलोम शब्द क्या होते हैं और उसको समझा था। आज हम इस चैप्टर की एक्सरसाइजेस करेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज नंबर वन इज़ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मौखिक अभिव्यक्ति। ये आपके मौखिक प्रश्न उत्तर हैं। प्रश्न नंबर वन है, एक दूसरे के उल्टे अर्थ वाले शब्दों को क्या कहते हैं? एक दूसरे के उल्टे अर्थ वाले शब्दों को क्या कहते हैं? उत्तर है विलोम शब्द। एक दूसरे के उल्टे अर्थ वाले शब्दों को क्या कहते हैं? उत्तर है विलोम शब्द। क्वेश्चन नंबर टू इज आना शब्द का विलोम बताइए। आना का क्या होगा बच्चों? जाना। आना का जाना। आना शब्द का विलोम बताइए। उत्तर है जाना। एक्सरसाइज नंबर टू इज विलोम शब्दों के जोड़े बनाइए। ये आपको मैचिंग करनी है और फर्स्ट वाला किया हुआ है पहले स्त्री का, किससे मैच किया हुआ स्त्री को? पुरुष से। स्त्री, पुरुष। नेक्स्ट है देश। देश को मैच करेंगे विदेश से। देश को मिलाएँगे विदेश से। नेक्स्ट इज उल्टा। उल्टा को मिलाएँगे सीधा से। उल्टा का सीधा, तो उल्टा को सीधा से मिलाएँगे। नेक्स्ट इज सेवक। सेवक का क्या होगा? स्वामी। सेवक का स्वामी, तो सेवक को मिलाएँगे स्वामी से। नेक्स्ट इज असली। असली को मिलाएँगे नकली से। असली का नकली। And the last word is सुख। सुख को मिलाएँगे दुख से। सुख का विलोम क्या होगा? दुख। फिर से देखिए बच्चों, स्त्री, पुरुष, देश को विदेश से मिलाएँगे, उल्टा को सीधा से मिलाएँगे, सेवक को स्वामी से मिलाएँगे, असली को नकली से मिलाएँगे, सुख को दुख से मिलाएँगे।
एक्सरसाइज नंबर थ्री is निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। यहाँ आपको कुछ शब्द दिए गए हैं और आपको क्या करना है, इनके विलोम शब्द लिखने हैं। फर्स्ट है आपका लाभ। लाभ का विलोम क्या होता है? हानि। लाभ का विलोम हानि। लाभ के सामने लिखेंगे हानि। नेक्स्ट वर्ड is धर्म। धर्म के सामने लिखेंगे अधर्म। धर्म का विलोम क्या होता है? अधर्म। धर्म का अधर्म, तो धर्म के सामने लिखेंगे अधर्म। नेक्स्ट वर्ड is शत्रु। शत्रु का विलोम मित्र। शत्रु का विलोम क्या होता है? मित्र। तो शत्रु के सामने क्या लिखेंगे? मित्र। नेक्स्ट is सच्चा। सच्चा का विलोम क्या होता है? झूठा। सच्चा का झूठा, तो सच्चा के सामने लिखेंगे झूठा। नेक्स्ट is आगे। आगे का विलोम पीछे। आगे का पीछे, तो आगे के सामने लिखेंगे पीछे। एंड द लास्ट इज अंधेरा। अंधेरा का विलोम क्या होता है? उजाला। तो अंधेरा के सामने लिखेंगे उजाला। लाभ का हानि, धर्म अधर्म, शत्रु मित्र, सच्चा झूठा, आगे पीछे, अंधेरा उजाला। नेक्स्ट एक्सरसाइज इज बहुविकल्पीय प्रश्न। सही विलोम शब्द वाले विकल्प पर राइट लगाइए। आपको यहाँ number one two three four five करके कुछ शब्द दिए गए हैं और सामने थ्री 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 ऑप्शंस दिए गए हैं। आपको उनमें से करेक्ट ऑप्शन को के सामने वाले बॉक्स में राइट लगाना है। देखिए नंबर वन नया। नया का विलोम क्या होता है? अच्छा, गंदा, पुराना। क्या होता है नया का? पुराना। तो पुराना के सामने वाले बॉक्स में हम राइट लगाएंगे, नया का पुराना। नंबर टू इज रोना। ऑप्शंस हैं हंसना, गाना, सोना। तो रोना का क्या होता है? हंसना। तो हंसना के सामने वाले बॉक्स में हम राइट लगाएंगे। कै हंसना, हंसना के सामने वाले बॉक्स में राइट लगाना है। नंबर थ्री इज पवित्र। ऑप्शंस हैं पवित्रा, अपवित्र, साफ। पवित्रा, अपवित्र, साफ। तो पवित्र का विलोम क्या होता है? अपवित्र। तो ख ऑप्शंस अपवित्र के सामने वाले बॉक्स में राइट लगाना है।
नंबर फोर इज़ लेना। ऑप्शंस हैं देना, लिया, लेंगे। तो लेना का विलोम क्या होता है? देना। तो कै देना के सामने वाले बॉक्स में राइट लगाना है। नंबर फाइव इज़ अमीर। ऑप्शंस राजा, गरीब, सच्चा। तो अमीर का विलोम क्या होता है? गरीब। अमीर का गरीब। तो ख गरीब के सामने वाले बॉक्स में राइट लगाना है। द नेक्स्ट एक्सरसाइज इज़ रचनात्मक गतिविधियाँ। बॉक्स में से दिए गए शब्दों को पढ़िए, एक दूसरे के विलोम शब्दों के जोड़े बनाकर लिखिए। बॉक्स में से दिए गए शब्दों को पढ़िए। क्या करना है? यहाँ आपको एक बॉक्स दिया हुआ है, उसमें से आपको शब्दों को पढ़ना है और फिर क्या करना है, एक दूसरे के विलोम शब्दों के जोड़े बनाकर लिखिए। और विलोम शब्दों के जोड़े बनाकर आपको यहाँ पर नीचे जहाँ स्पेस दिया हुआ है, डैश दिए गए हैं, यहाँ पर आपको लिखने हैं। एक एग्जाम्पल भी दिया हुआ है, आगे पीछे, आगे पीछे। इसी तरह से विलोम शब्दों के जोड़े हमें यहाँ पर बनाकर लिखने हैं। आगे पीछे। नेक्स्ट लिखेंगे नया पुराना, नया पुराना। फिर नेक्स्ट लिखेंगे सच्चा झूठा। आगे पीछे, उसके नीचे वाले ब्लैंक में लिखेंगे नया पुराना। फिर उसके नीचे वाले ब्लैंक में लिखेंगे सच्चा झूठा। देन नेक्स्ट कॉलम में आएंगे, यहाँ लिखेंगे पवित्र अपवित्र, पवित्र अपवित्र, सुख दुख, सुख दुख, अंधेरा उजाला, अंधेरा उजाला। आगे पीछे, नया पुराना, सच्चा झूठा, पवित्र अपवित्र, सुख दुख, अंधेरा उजाला। तो बच्चों ये थी आपकी एक्सरसाइजेस, पाठ ग्यारह की exercises. This chapter is over. Thank you.